Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं सोनम और आप देख रहे हो APNA Vidyalay YouTube.
इस वीडियो में हम आपको बताएंगे class 12 chemistry part 2nd के दो ऐसे सबसे mahatvpurn abhikriyaएं, दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट reaction को हम बताएंगे जो आपके class 12 chemistry part 2nd के वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट अभिक्रियाएं अर्थात रिएक्शन है। तो वो आपके बोर्ड एग्जाम में किस प्रकार से आता है, क्या होता है जब, तो यहाँ पे हम आपको ये भी बताएंगे कि ये किस प्रकार का क्वेश्चन है और इसके सॉल्यूशन रिएक्शन किस प्रकार होता है इसे भी बताएंगे। तो ये आपके बोर्ड एग्जाम में 6 मार्क्स के आते हैं, ठीक है। ये एक नहीं बल्कि 2 और 3 4 आ जाते हैं, तो इसलिए ये 6 और 8 मार्क्स के भी हो सकते हैं। तो क्या होता है जब इस प्रकार क्वेश्चन आता है, जैसे कि यहाँ पे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड की अभिक्रिया एसीटोन से कराई जाती है, ठीक है। क्या होता है जब फास्फोरस पेंटाक्लोराइड की अभिक्रियाएं एसीटोन से कराई जाती है, इस प्रकार इसका क्वेश्चन होता है। अब इसकी आंसर हम किस प्रकार लिखेंगे, रिएक्शन किस प्रकार करेंगे, इसे भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपको एसीटोन और फास्फोरस पेंटाक्लोराइड की फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो अगर आप हमारे 8 बजे शाम को जो लाइव क्लास चलते हैं उसमें आप अगर ऐड किए होंगे, ठीक है, हमारे लाइव क्लास से जुड़े होंगे और देखे होंगे हमारे लाइव क्लास, तो उसमें आपको हम एसीटोन और सभी तत्वों के फॉर्मूला को बताए हैं। तो वहाँ से आप अगर नहीं देखे तो फिर से लाइव क्लास को देख सकते हैं। तो यहाँ पे एसीटोन की जो फॉर्मूला होती है वो होती है C H three C O C H three. ये किसकी फॉर्मूला है, एसीटोन की फॉर्मूला है। ये एसीटोन की फार्मूला है जो आपके, ठीक है, बोर्ड एग्जाम में इसकी लेबोरेटरी मेथड प्रयोगशाला विधि भी आती है। ये भी हम अपने APNA Vidyalay YouTube channel पर बता चुके हैं, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। और जो हमने बताया फास्फोरस पेंटाक्लोराइड, तो उसकी फॉर्मूला होती है पी सी एल फाइव, क्योंकि इसमें जो क्लोरीन की संख्या है वो कितने है, 5 है, इसलिए यहाँ पे 5 क्लोरीन, 5 संख्या को क्या कहते हैं, पेंटा कहते हैं। और क्लोरीन है और ये पी क्या है, फास्फोरस है, तो इसलिए ये क्या है, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड। तो देखिए इसको हम किस प्रकार रिएक्शन करते हैं और एक सरल विधि से। तो यहाँ पे जो एसीटोन होता है, ठीक है, इसको हम इस प्रकार भी लिखते हैं C H three C H three, ठीक है, और यहाँ पे डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन को ऐड कर देते हैं। बिल्कुल वही फार्मूला है। देखिए C H three C O, तो सी एच थ्री सी ओ और सी एच थ्री, तो इसको इस प्रकार लिखते हैं। और प्लस यहाँ पे हमने क्या लगाया, डबल बॉन्ड लगाया, किस क्यों लगाया, क्योंकि ये ऑक्सीजन के अष्टक को पूर्ण, पूर्ण करने के लिए और कार्बन के अष्टक को पूर्ण करने के लिए क्या लगाया हमने, डबल बॉन्ड लगा रखा है। और प्लस यहाँ पे क्या है, P C L five phosphorus pentachloride. तो देखिए हम फास्फोरस पेंटाक्लोराइड को किस प्रकार लिखते हैं, बिल्कुल वही है, बस लिखने की क्या है तरीका है थोड़ा अलग है। तो यहाँ पे देखिए P C L five, ठीक है। तो इसको हम रिएक्शन को सरल तरीके से किस प्रकार करें इसके लिए हमने इस प्रकार लिख दिया है। तो देखिए पी है गया और सी एल थ्री और दो यहाँ पे क्लोरीन, अर्थात थ्री यहाँ पे टू यहाँ पे फाइव हो गए, तो वही हमारा हो गया ना। देखिए यहाँ पे पी सी एल फाइव, तो वही हो गया पी सी एल थ्री और टू यहाँ पे फाइव। तो देखिए इसको हमने इस प्रकार लिखा क्यों, क्योंकि रिएक्शन को सरल प्रकार से आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से देख रहे हैं आप, हम देखेंगे कि हमारा ये क्या बनता है। तो देखिए ठीक है, ये हो गया गर्म करने के सिंबल, क्योंकि कोई भी रिएक्शन गर्म करते हैं तभी होता है। अब वो कितने टेम्परेचर पे होता है ये कोई मायने नहीं रखता। तो यहाँ पे ठीक है, देखिए यहाँ पे हमने O P C L three को राउंड कर दिया। तो यहाँ से हमारे जो कुछ भी बचे हों उसे हम पहले लिख लेते हैं। तो यहाँ से देखिए क्या बच रहे हैं, C H three, C H three, ठीक है, और यहाँ सी, फिर उसके बाद हमारा डबल बॉन्ड तो ऑक्सीजन इसमें ऐड हो गया। फिर उसके बाद हमारे एक एक बॉन्ड से क्या जुड़ जाते हैं, क्लोरीन जुड़ जाते हैं, क्योंकि दो क्लोरीन यहाँ पे आप देख रहे हो कि बचा है, इसलिए ये दो क्लोरीन इससे क्या हो गए, ऐड हो गए। और ये क्या बना लिया, टू कामा टू, और किस प्रकार आया इसे भी हम बताएंगे, डाई और क्या, क्लोरो, क्लोरोप्रोपेन, प्रोपेन, ठीक है, क्लोरोप्रोपेन। और प्लस हमारा क्या आया है इसे भी हम लिख लेते हैं, जैसे यहाँ पे प्लस पी ओ, ठीक है, पी ओ, जैसे हमने क्या क्या राउंड किया, P O C L three, तो यहाँ पे P O C L three, ठीक है, ये क्या है, फास्फोरिक क्लोराइड, फास्फोरिक क्लोराइड। तो यहाँ पे P O C L three phosphoric chloride हो गया। और ये क्या हो गया, two comma two di chloropropane. ये किस प्रकार हुआ, जैसे यहाँ पे देखिए, ठीक है, यहाँ पे एक और दो, ठीक है, दो, एक कार्बन के बाद कितना आया, यहाँ पे दो कार्बन आ गया, एक कार्बन दो कार्बन, तो इसलिए ये दो कार्बन से क्या जुड़े हैं, दो क्लोरीन जुड़े हैं, तो इसलिए यहाँ पे टू अर्थात एक का दो कार्बन से क्या जुड़ा है, एक क्लोरीन, फिर उसके बाद दो कार्बन से यहाँ पे, तो टू कामा टू, क्योंकि क्लोरीन की संख्या कितने है, दो है, टू कामा टू, दो को क्या कहेंगे डाई, और क्लोरो, क्लोरीन को क्या कहते हैं क्लोरो, और प्रोपेन, प्रोपेन, प्रोपेन किस प्रकार है, जैसे एक दो तीन, तीन कार्बन है तो एक कार्बन को मेथ एथ प्रोप, ठीक है, थ्री कार्बन है तो प्रोप, तो इसलिए प्रोपेन। फिर उसके बाद ये हो गया फॉस्फोरिक क्लोराइड, जो हमने राउंड किया था उसे ही निकाल दिया। ये रिएक्शन भी बिल्कुल देख रहे हो आप बैलेंस है, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे जो लिखा है वही इसके साथ रिएक्शन करके यहाँ पे करा दिया, और जो राउंड किया उसे भी लिख लिया, इसलिए बैलेंस है। हाँ, और हम रिएक्शन में बैलेंस करने भी इसको अच्छे प्रकार बताया, लेकिन इसमें ये खुद बैलेंस हो गया इसलिए हम नहीं बताएंगे। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, इसे भी देखेंगे।
तो यहाँ पे है फॉर्मल एल्डिहाइड को जब सांद्र NaOH के साथ गर्म करते हैं तो क्या प्राप्त होता है। तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपके बोर्ड एग्जाम में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, तो आप इसे बिल्कुल तैयार कर लीजिए और आज ही, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मल एल्डिहाइड की जो फॉर्मूला होती है, तो आप हमारे लाइव क्लास में ऐड हुए होंगे, जुड़े होंगे तो आपको पता हो गया होगा, क्योंकि वहाँ पे हमने बताया आठ बजे शाम को हमारे लाइव क्लास स्टार्ट होते हैं सभी सब्जेक्ट के। तो यहाँ पे जो फॉर्मल एल्डिहाइड की फॉर्मूला होती है वो होती है एच सी एच ओ, ठीक है। इसकी प्रयोगशाला विधि भी आपके बोर्ड एग्जाम में आती है, इसे भी आप तैयार कर लीजिए। हमारे Apna Vidyalay YouTube channel जो ये वीडियो चल रहे हैं उसके नीचे आपको ए भी लोगो दिखाई देगी, ठीक है, ब्लू और रेड कलर के आपको लोगो दिखाई देगी ए भी, उसी को आप क्लिक करिए और वहाँ से वीडियोज को पर क्लिक करिए, जिससे कि हमारे सभी Apna Vidyalay YouTube channel के वीडियोज ओपन हो जाएंगे और वहाँ से आप हिंदी क्लास ट्वेल्थ के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को बताया गया है उस, और आपके जो बोर्ड एग्जाम में टॉपिक आए हैं उसको भी बताया गया है, वहाँ से आप वो भी क्लियर कर लीजिए। और इसके अलावा आपको मैथमेटिक्स, इंग्लिश, ठीक है, बायोलॉजी और chemistry के फिजिक्स सभी सब्जेक्ट के ठीक है स्टडी कराई जाती है, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं और अपने कन्फ्यूजन को भी दूर कर सकते हैं और बोर्ड एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे किसकी फॉर्मूला है, फॉर्मल एल्डिहाइड की है। ये हो गए फॉर्मल एल्डिहाइड की फॉर्मूला और प्लस यहाँ पे क्या है, एन ए ओ एच, ठीक है, ये क्या है, सी ओ एन सी, अर्थात कंसंट्रेशन है, ठीक है, सांद्र, सांद्र को क्या कहते हैं, कंसंट्रेशन के साथ क्या करते हैं, हीट करते हैं, गर्म करते हैं। गर्म करने की सिंबल इस प्रकार होती है और इसमें जो एन ए ओ एच होती है उसकी मात्राएं होती है पचास परसेंट, ठीक है। हमने इसमें मात्राएं बताते हैं तो आप लोग समझ लेते हो कि टेम्परेचर पचास है, ठीक है। यहाँ पे एन ए ओ एच मात्रा को लिया गया है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। फिर ये इसको क्या कहते हैं, कास्टिक सोडा कहते हैं। तो ये क्या बनाता है इसे भी मुझे देखना होगा। तो यहाँ पे ये क्या बना लेता है, C H three O H, ये क्या है, मेथिल अल्कोहल, ठीक है, ये मेथिल अल्कोहल है। और प्लस यहाँ पे क्या बनाता है, H C double O N A, ये क्या है, सोडियम फॉर्मेट। ये हो गए सोडियम फॉर्मेट और ये हो गए मेथिल अल्कोहल। तो यहाँ पे देखिए मेथिल अल्कोहल में जो किसकी हाइड्रोजन की संख्या है और यहाँ पे कार्बन की संख्या देखिए एक यहाँ पे हो गए और एक यहाँ पे, ठीक है। हम बैलेंस कर रहे हैं अब रिएक्शन को, क्योंकि रिएक्शन को जितना करना जरूरी होता है उतना बैलेंस भी करना होता है। अगर आप बैलेंस नहीं करेंगे तो आपके बोर्ड एग्जाम में नंबर कट सकते हैं, इसलिए आप यहाँ पे बैलेंस भी हम करेंगे रिएक्शन को। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं एक कार्बन यहाँ है, एक कार्बन यहाँ है, दो कार्बन है और इधर कार्बन की संख्या किधर है, कितने, एक ही है तो यहाँ पे मुझे दो कर देंगे, ठीक है, इसके आगे दो कर दिए तो कार्बन की संख्या कितनी होगी, दो हो गई, हाइड्रोजन भी दो, हाइड्रोजन भी दो और ऑक्सीजन भी दो। तो इस प्रकार हमारे देखिए रिएक्शन किस प्रकार बैलेंस हो रहे हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं हम कार्बन की संख्या तो बैलेंस हो गया, यहाँ दो कर दिए तो फिर उसके बाद हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे थ्री, एक यहाँ फोर और एक यहाँ फाइव है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ दो लगा दिया तो दो हाइड्रोजन यहाँ, दो हाइड्रोजन फोर और एक यहाँ फाइव हो गए टोटल। यहाँ पे बैलेंस है हाइड्रोजन की संख्या। फिर उसके बाद ऑक्सीजन की संख्या यहाँ टू, वन यहाँ पे थ्री और यहाँ पे हमने दो लगा दिया तो ऑक्सीजन यहाँ दो, एक यहाँ थ्री। तो इस प्रकार क्या हो गया, हमारे रिएक्शन भी तत्व भी बैलेंस हो गए और हमारे रिएक्शन भी पूर्ण हो गए, ठीक है। तो ये हो गया फॉर्मल्डिहाइड को सांद्र NaOH के साथ गर्म किया जाता है तो क्या प्राप्त होता है, मेथिल अल्कोहल और सोडियम फॉर्मेट प्राप्त होता है। इस रिएक्शन को नेमिंग रिएक्शन में जैसे इसे क्या कहते हैं, कैनिजारो अभिक्रिया। अगर आपके बोर्ड एग्जाम में कैनिजारो अभिक्रिया आ गया तो आप यही रिएक्शन करेंगे जो हमने बता चुके हैं, ठीक है, यहाँ पे बताया है। तो ये इस प्रकार भी आता है कि कैनिजारो अभिक्रिया क्या होता है, टिप्पणी करिए, ठीक है। तो आप इसके बारे में लिखेंगे कौन कौन से तत्व इसमें भाग लेते हैं, नेम हमने बता दिया है और ये क्या बनाते हैं इसके बारे में लिखकर रिएक्शन को कर देंगे और आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो यही होता है रिएक्शन करने की स्ट्रक्चर और स्टाइल। इस प्रकार आप रिएक्शन करेंगे तो आपको बोर्ड एग्जाम में फुल मार्क्स मिलेंगे। तो यहाँ पे हमने दो रिएक्शन बताए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप इसे आज ही तैयार कर लीजिए। इसी प्रकार आपको कई इंपॉर्टेंट reaction class 12 के देखनी है तो आप हमारे APNA VIDYALAY YouTube channel पर लगभग सभी नेमिंग रिएक्शन जो जैसे राइमर टीमर, ठीक है, और कई ऐसे रिएक्शन बोटस फिटिंग अपक्रिया है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके बोर्ड एग्जाम में आ चुके हैं, तो आप उन सभी रिएक्शनों को और हिंदी की फुल टॉपिक जो आपके बोर्ड एग्जाम में आती है क्लास ट्वेल्थ में, उन सभी टॉपिक के बारे में बताया गया है और उनके आंसर और कितने कितने मार्क्स के आते हैं इसे भी बताया गया। तो आप हमारे APNA VIDYALAY YouTube channel से देख सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और नए चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि हमारे द्वारा भेजे गए सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और फ्रेंडों में शेयर कर दीजिए, कमेंट करना ना भूलें। Thank you, bye bye.